नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है Munshi Premchand के लोकप्रिय कहानियों में से एक कहानी जिसका शीर्षक है दो बहनें। दो बहनें दो साल के बाद एक तीसरे नातेदार के घर मिली और खूब रोध होकर खुश हुई। तो बड़ी बहन रूप कुमारी ने देखा कि छोटी बहन राम दुलारी सिर से पांव तक गहनों से लदी हुई है। कुछ उसका रंग खुल गया है, स्वभाव में कुछ गरिमा आ गई है और बातचीत करने में ज़्यादा चतुर हो गई है। कीमती बनारसी साड़ी, बेलदार उन्नावी मखमल के जम्पर ने उसके रूप को और भी चमका दिया। वही राम दुलारी लड़कपन में सिर के बाल खोले फुहर से इधर उधर खेला करती थी। अंतिम बार रूप कुमारी ने उसे उसके विवाह में देखा था दो साल पहले। तब भी उसकी शक्ल सूरत में कुछ ज़्यादा अंतर न हुआ था। लंबी तो हो गई थी, मगर थी उतनी ही दुबली, उतनी ही फुहड़, उतनी ही मंदबुद्धि, जरा जरा सी बात पर रूठने वाली। मगर आज तो कुछ हालात और थी, जैसे कली खिल गई हो, और यह रूप इसने छिपा कहाँ रखा था? नहीं, आंखों को धोखा हो रहा है। यह रूप नहीं, केवल आंखों को लुभाने की शक्ति है। रेशम और मखमल व सोने के बल पर वह रूपरेखा थोड़ी ही बदल जाएगी। फिर भी आंखों में समाई जाती है। पचासों स्त्रियां जमा है, मगर यह आकर्षण, यह जादू और किसी में नहीं। कहीं आईना मिलता तो जरा अपनी सूरत देखती। घर से चलते समय उसने आईना देखा था। अपने रूप को चमकाने के लिए जितना शान चढ़ा सकती थी, उससे कुछ अधिक ही चढ़ाया था। लेकिन अब वह सूरत जैसे स्मृति से मिट गई है। उसकी धुंधली सी परछाई भर हृदय पट पर है। उसे फिर से देखने के लिए बेकरार हो रही है। वह अब तुलनात्मक दृष्टि से देखेगी। राम दुलारी में आकर्षण कहाँ से आया, इस रहस्य का पता लगाएगी। यों उसके पास मेकअप की सामग्रियों के साथ छोटा सा आईना भी है, लेकिन भीड़ भाड़ में वह आईना देखने या बनाव श्रृंगार की आदि नहीं है। ये औरतें दिल में न जाने क्या समझे। मगर यहाँ कोई आईना तो होगा ही, ड्राइंग रूम में तो ज़रूर ही होगा। वह उठकर ड्राइंग रूम में गई और कद्दे आदम शीशे में अपनी सूरत देखी। वहाँ उस वक्त और कोई न था। मर्द बाहर सहन में थे, औरतें गाने बजाने में लगी हुई थी। उसने आलोचनात्मक दृष्टि से एक एक अंग को, अंगों के एक एक विन्यास को देखा। उसका अंग विन्यास, उसकी मुख छवि निष्कलंक है, मगर वह ताजगी, वह मादकता, वह माधुर्य नहीं है। हाँ, नहीं है। वह अपने को धोखे में नहीं डाल सकती। क्या कारण है?
यही कि राम दुलारी आज खिली है, उसे खिले जमाना हो गया, लेकिन इस ख्याल से उसका चित्त शांत नहीं होता। वह राम दुलारे से हेठी बनकर नहीं रह सकती। ये पुरुष भी कितने गावदी होते हैं, किसी से भी सच्चे सौंदर्य की परख नहीं। इन्हें तो जवानी, चंचलता और हाव भाव चाहिए। आँखें रखकर भी अंधे बनते हैं। भला इन बातों का आपसे क्या संबंध? ये तो उम्र के तमाशे हैं। असली रूप तो वह है जो समय की परवाह न करे। उसके कपड़ों में राम दुलारी को खड़ा कर दो, फिर देखो यह सारा जादू कहाँ उड़ जाता है। चुड़ैल सी नज़र आए, मगर इन अंधों को कौन समझाए? मगर राम दुलारी के घर वाले तो इतने संपन्न न थे। खुशहाली का कोई दूसरा सामान भी न था। इसके ससुर एक रियासत के मुख्तार राम थे और दूल्हा कॉलेज में पढ़ाता था। इन दो सालों में कहाँ से यह हुस्न बरस गया? कौन जाने गहने कहीं से मांग लाई हो? कपड़े भी मांग के हो सकते हैं। कुछ औरतों को अपनी हैसियत बढ़कर दिखाने की लत होती है। तो वह स्वाग राम दुलारी को मुबारक हो। मैं जैसी हूँ वैसी अच्छी हूँ। प्रदर्शन का यह रोग कितना बढ़ता जाता है। घर में रोटियों का ठिकाना नहीं। मर्द पच्चीस तीस रुपए पर कलम घिस रहा है, लेकिन देवी जी घर से निकलेंगी तो इस तरह बन ठन कर मानो कहीं की राजकुमारी हैं। बिसातियों के और दर्जियों के तकाजे सहेंगी, ब्याज के सामने हाथ जोड़ेंगी, शौहर की घुड़कियाँ खाएँगी, रोएँगी, रूठेंगी, मगर प्रदर्शन के उन्माद को नहीं रोकती। घर वाले भी सोचते होंगे, कितनी छिछोड़ी तबीयत है इसकी। मगर यहाँ तो देवी जी ने बेहयाई पर कमर बाँध ली है। कोई कितना ही हंसे, बेहया की बला दूर। उन्हें तो बस यही धुन सवार है कि जिधर से निकल जाए, उधर लोग हृदय पर हाथ रखकर रह जाए। राम दुलारी ने ज़रूर किसी से गहने और जेवर मांग लिए। बेशर्म जो है, उसके चेहरे पर आत्मसम्मान की लाली दौड़ गई। ना सही उसके पास जेवर और कपड़े, उसे किसी के सामने लज्जित तो नहीं होना पड़ता, किसी से मुँह तो नहीं चुराना पड़ता। एक एक लाख के तो उसके दो लड़के हैं, भगवान उन्हें चिरायु करे, वह इसी में खुश है। खुद अच्छा पहन लेने और अच्छा खा लेने से तो जीवन का उद्देश्य पूरा नहीं हो जाता। उसके घर वाले गरीब हैं, पर उनकी इज़्ज़त तो है। किसी का गला तो नहीं दबाते, किसी का शाप तो नहीं लेते। इस तरह अपने मन को ढांढस देकर वह फिर बरामदे में आई तो राम दुलारी ने जैसे उसे दया की आँखों से देखकर कहा, जीजा जी की कुछ तरक्की वरक्की हुई कि नहीं बहन? या अभी तक वही पचहत्तर रुपए पर कलम घिस रहे हैं?
रूप कुमारी की देह में आग लग गई। ओफो रे दिमाग, मानो इसका पति लाट ही तो है, अकर कर बोली। तरक्की क्यों नहीं हुई? अब सौ के ग्रेड में है। आजकल यह भी गनीमत है, नहीं तो अच्छे अच्छे एमए पासों को देखती हूँ कि कोई टके को ना पूछता। तेरा शौहर तो अब बीए में होगा। राम दुलारी ने नाक सिकोड़ कर कहा, उन्होंने तो पढ़ना छोड़ दिया बहन। पढ़कर औकात खराब करना था और क्या। एक कंपनी के एजेंट हो गए हैं। अब ढाई सौ रुपये माहवार पाते हैं, कमीशन ऊपर से। पाँच सौ का औसत पड़ जाता है। डेढ़ सौ माहवार तो उनका नीच का खर्च है बहन। ऊँचे ओहदे के लिए अच्छी हैसियत भी तो हो चाहिए। साढ़े तीन सौ बेदाग घर दे देते हैं। उसमें से सौ रुपये मुझे मिलते हैं। ढाई सौ रुपये में घर का खर्च खुशफैली से चल जाता है। एमए पास करके क्या करते? रूप कुमारी इस कथन को शेख चिल्ली की दास्तान से ज़्यादा महत्व नहीं देना चाहती, मगर राम दुलारी के लहजे में इतनी विश्वासोत्पादकता है कि वह अपनी निम्न चेतना से उससे अधिक प्रभावित हो रही है और उसके मुख पर पराजय की खिन्नता साफ़ झलक रही है। मगर यदि उससे बिल्कुल पागल नहीं हो जाना है तो इस ज्वाला को हृदय से निकाल देना पड़ेगा। जिरा करके अपने मन को विश्वास दिलाना पड़ेगा कि इसके काव्य में एक चौथाई से भी ज़्यादा सत्य नहीं है। एक चौथाई तक वह सह सकती है, इससे ज़्यादा उससे न सहा जाएगा। इसके साथ ही उसके दिल में धड़कन भी है कि कहीं यह कथा सत्य निकली तो वह राम दुलारी को कैसे मुँह दिखाएगी? उसे भय है कि कहीं उसके आँखों से आँसू न निकल पड़े। कहाँ पचहत्तर, कहाँ पाँच सौ। इतनी बड़ी रकम आत्मा की हत्या करके भी क्यों न मिले, फिर भी रूप कुमारी के लिए असह्य है। आत्मा का मूल्य अधिक से अधिक सौ रुपये हो सकता है, पाँच सौ किसी हालत में भी नहीं। उसने परिहास के भाव से पूछा, जब एजेंटी में इतना वेतन और भत्ता मिलता है तो ये सारे कॉलेज बंद क्यों नहीं हो जाते? हज़ारों लड़के क्यों अपनी ज़िंदगी खराब कर रहे हैं? राम दुलारी बहन के खिसियाए पने का आनंद उठाती हुई बोली, बहन, तुम यहाँ भूल कर रही हो। एमए में भी तो पास सभी हो सकते हैं, मगर एजेंटी बिरले को ही किसी को आती है। यह तो ईश्वर की देन है, कोई ज़िंदगी भर पढ़ता रहे, मगर यह ज़रूरी नहीं वह अच्छा एजेंट भी हो जाएगा। रुपए पैदा करना दूसरी बात है, आलिम फाजिल हो जाना दूसरी बात। अपने माल की श्रेष्ठता का विश्वास पैदा करा देना या दिल में जमा देना कि इससे सस्ता और टिकाऊ माल बाज़ार में मिल ही नहीं सकता, आसान काम नहीं है।
एक से एक घाघों से उनका सामना पड़ता है। बड़े बड़े राजाओं और रईसों का मत फेरना पड़ता है, तब जाके कहीं माल बिकता है। मामूली आदमी तो राजाओं और नवाबों के सामने जा ही नहीं सके। पहुँच ही ना हो और किसी तरह पहुँच भी जाए तो जबान ना खुले। पहले पहल तो इन्हें भी झिझक हुई थी, मगर अब तो इस सागर के मगर हैं। अगले साल तरक्की होने वाली है। रूप कुमारी की धमनियों में रक्त की गति जैसे बंद हुई जा रही है। निर्दयी आकाश गिर क्यों नहीं पड़ता? पाषाण हृदय धरती फट क्यों नहीं जाती? यह कहाँ का न्याय है कि रूप कुमारी जो रूपवती है, तमीजदार है, सुघर है, पति पर जान देती है, बच्चों को प्राणों से ज़्यादा चाहती है, थोड़े से गृहस्थी इतने अच्छे ढंग से चलाती है, उसकी तो यह दुर्गति और यह घमंडी बदतमीज विलासनी चंचल मुंहफट छोकरी जो अभी तक सिर खोले घुमा करती थी, रानी बन जाए। मगर उसे अब भी कुछ आशा बाकी थी। शायद आगे चलकर उसके चित्त की शांति का कोई मार्ग निकल आए। उसे परिहास के स्वर में फिर बोली, तब तो शायद एक हज़ार मिलने लगे। एक हज़ार तो नहीं, पर छह सौ में संदेह नहीं। कोई आँखों का अंधा मालिक फंस गया होगा। व्यापारी आँखों के अंधे नहीं होते दीदी, उनकी आँखें हमारी तुम्हारी आँखों से कहीं तेज होती हैं। जब तुम उन्हें छह हज़ार कमा कर दो, तब कहीं छह सौ मिले। जो सारी दुनिया को चलाए, उसे कौन बेवकूफ़ बनाएगा? परिहास से काम न चलते देखकर रूप कुमारी ने अपमान का अस्त्र निकाला। मैं तो इसे कोई अच्छा पेशा नहीं समझती। सारे दिन झूठ के तुमार बांधो, यह तो ठग विद्या है। राम दुलारी ज़ोर से हँसी। बहन पर उसने पूरी विजय पाई थी। इस तरह तो जितने वकील बैरिस्टर हैं, सभी ठग विद्या करते हैं। अपने मुवक्किल के फ़ायदे के लिए उन्हें क्या नहीं करना पड़ता। झूठे शहादतें तक बनानी पड़ती है, मगर उन्हीं वकीलों और बैरिस्टरों को हम अपना लीडर कहते हैं। उन्हें अपनी कौमी सभाओं का प्रधान बनाते हैं, उनकी गाड़ियाँ खींचते हैं, उन पर फूलों और अशरफियों की वर्षा करते हैं, उनके नाम से सड़कें, प्रतिमाएँ और संस्थाएँ बनाते हैं। आजकल दुनिया पैसा देखती है, आजकल ही क्यों, हमेशा से धन की यही महिमा रही है। पैसा कैसे आए यह कोई नहीं देखता, जो पैसे वाला है उसी की पूजा होती है। जो अभागे हैं, अयोग्य है या भीड़ू है, वे आत्मा और सदाचार की दुहाई देकर अपने आँसू पोंछते हैं। नहीं, आत्मा और सदाचार को कौन पूछता?
रूप कुमारी खामोश हो गई। अब उसे यह सत्य अपनी सारी वेदनाओं के साथ स्वीकार करना पड़ेगा कि दुलारी उससे ज़्यादा भाग्यवान है। इससे अब त्राण नहीं। परिहास या अनादर से वह अपनी तंग दिली का प्रमाण देने के सिवा और क्या पाएगी? उसे किसी बहाने से राम दुलारी के घर जाकर असलियत की छानबीन करनी पड़ेगी। अगर राम दुलारी वास्तव में लक्ष्मी का वरदान पा गई है तो रूप कुमारी अपनी किस्मत ठोंक कर बैठ रहेगी। समझ लेगी कि दुनिया में कहीं न्याय नहीं है, कहीं ईमानदारी की पूछ नहीं है। मगर क्या सचमुच उसे इस विचार से संतोष होगा? यहाँ कौन ईमानदार है? वही जिसे बेईमानी करने का अवसर नहीं है और ना इतनी बुद्धि या मनोबल है कि वह अवसर पैदा कर ले। उसके पति पचहत्तर रुपए पाते हैं, पर क्या दस बीस रुपए और ऊपर से मिल जाएँ तो वह खुश होकर ले न लेंगे? उनकी ईमानदारी और सत्यवादिता उसी समय तक है जब तक अवसर नहीं मिलता। जिस दिन मौका मिला, सारी सत्यवादिता धरी रह जाएगी। और क्या रूपमती में इतना नैतिक बल है कि वह अपने पति को हराम का माल हजम करने से रोक दे? रोकना तो दूर की बात, वह प्रसन्न होगी, शायद पतिदेव की पीठ ठोकेंगी। अभी उनके दफ्तर से आने के समय वह मन मारे बैठी रहती है। तब वह द्वार पर खड़ी होकर उनकी बाट जोहेगी और जो ही वह घर में आएँगे, उनकी जेबों की तलाशी लेंगी। आँगन में गाना बजाना हो रहा था। राम दुलारी उमंग के साथ गा रही थी और रूप कुमारी वहीं बरामदे में उदास बैठी हुई थी। न जाने क्यों उसके सिर में दर्द होने लगा था। कोई गाए, कोई नाचे, उससे प्रयोजन नहीं। वह तो अभागिन है, रोने के लिए पैदा की गई है। नौ बजे रात को मेहमान रुखसत होने लगे। राजकुमारी भी उठी। इक्का मंगवाने जा रही थी कि राम दुलारी ने कहा, इक्का मंगवा कर क्या करोगी बहन? मुझे लेने के लिए कार आती होगी। चलो दो चार दिन मेरे यहाँ रहो, फिर चले जाना। मैं जीजा जी को कहला दूँगी, तुम्हारा इंतज़ार न करें। रूप कुमारी का यह अंतिम अस्त्र भी बेकार हो गया। राम दुलारी के घर जाकर हाल चाल की टोह लेने की इच्छा गायब हो गई। वह अपने घर जाएगी और मुँह ढाप कर पड़ी रहेगी। इन फटे हालों क्यों किसी के घर जाए? बोली, नहीं, अभी तो मुझे फुर्सत नहीं है, बच्चे घबरा रहे होंगे, अभी घर जाऊँगी, फिर कभी आऊँगी। क्या रात भर भी न ठहरोगी? नहीं। अच्छा बताओ कब आओगी? मैं सवारी भेज दूँगी। मैं खुद कहला भेजूँगी। तुम्हें याद न रहेगी, साल भर हो गया, भूल कर भी याद न किया। मैं इस इंतज़ार में थी कि दीदी बुलावे तो चलूँ। एक ही शहर में रहते हैं, फिर भी इतनी दूर की साल भर गुजर जाए और मुलाकात तक ना हो।
राजकुमारी इसके सिवा और क्या कहे कि घर के कामों से छुट्टी नहीं मिलती। कई बार उसने इरादा किया कि दुलारी को बुलाए, मगर अवसर ही न मिला। सहसा राम दुलारी के पति मिस्टर गुरु सेवक ने आकर बड़ी साली को प्रणाम किया। बिल्कुल अंग्रेजी सजधज, मुख में चुरूट, कलाई पर सोने की घड़ी, आँखों पर सुनहरी ऐनक, जैसे कोई सिविलियन हो। चेहरे से जहानत और शराफत बरस रही थी। वह इतना रूपवान है और सजीला है, रूप कुमारी को अनुमान न था। कपड़े जैसे उसकी देह पर खिल रहे थे। आशीर्वाद देकर बोली, आज यहाँ न आती तो तुमसे मुलाकात क्यों होती? गुरु सेवक हंसकर बोला, यह उल्टी शिकायत क्यों ना हो, कभी आपने बुलाया और मैं न गया। मैं नहीं जानती थी कि तुम अपने को मेहमान समझते हो, वह भी तो तुम्हारा ही घर है। राम दुलारी देख रही थी कि मन में ईर्ष्या होते हुए भी वह कितनी वाणी मधुर, कितनी स्निग्ध, कितनी अनुग्रह प्रार्थनी होती जा रही है। गुरु सेवक ने उदार मन से कहा, हाँ अब मान गया भाभी साहब, बेशक मेरी गलती है, इस दृष्टि से मैंने विचार नहीं किया था, मगर आज तो मेरे घर रहिए। नहीं, बिल्कुल नहीं, फिर कभी जाऊंगी, लड़के घबरा रहे होंगे। राम दुलारी बोली, मैं कितना कह के हार गई, मानती ही नहीं। दोनों बहनें कार की सीट पर बैठी। गुरु सेवक ड्राइव करता हुआ चला। जरा देर में उसका मकान आ गया। राम दुलारी ने फिर बहन से उतरने के लिए आग्रह किया, पर वह न मानी। लड़के घबरा रहे होंगे। आखिर राम दुलारी उससे गले मिलकर अंदर चली गई। गुरु सेवक ने कार बढ़ाई। रूप कुमारी ने उड़ती हुई निगाह से राम दुलारी का मकान देखा और वह ठोस सत्य एक शलाका की भांति उसके कलेजे में चुभ गया। कुछ दूर चलकर गुरु सेवक बोला, भाभी, मैंने तो अपने लिए अच्छा रास्ता निकाल लिया। अगर दो चार साल इसी तरह काम चलता रहा तो आदमी बन जाऊंगा। रूप कुमारी ने सहानुभूति के साथ कहा, राम दुलारी ने बताया था मुझे, भगवान करे जहां रहो खुश रहो, मगर जरा हाथ पर संभाल के रहना। मैं मालिक की आंख बचाकर एक पैसा भी लेना पाप समझता हूँ भाभी। दौलत का मज़ा तो तभी है कि ईमान सलामत रहे। ईमान खोकर पैसे मिले तो क्या? मैं ऐसी दौलत को त्याज्य समझता हूँ और आंख किसकी बचाऊं? जब स्याह सफ़ेद तो मेरे हाथ में है, मालिक तो रहा नहीं, केवल उसकी बेवा है। उसने सब कुछ मेरे हाथ में छोड़ रखा है। मैंने उसका कारोबार संभाल न लिया होता तो सब कुछ चौपट हो जाता। मेरे सामने तो मालिक सिर्फ तीन महीने जिंदा रहे, मगर आदमी को परखना खूब जानते थे। मुझे सौ रुपये पर रखा और एक ही महीने में दो सौ कर दिया। आप लोगों की दुआ से पहले ही महीने में बारह हजार का काम किया।
काम क्या करना पड़ता है? रूप कुमारी ने बिना किसी उद्देश्य के पूछा। वही मशीनों की एजेंटी तरह तरह के मशीनें मंगाना और बेचना। ठंडा जवाब था। रूप कुमारी का मनहूस घर आ गया। द्वार पर एक लालटेन टिमटिमा रही थी। उसके पति उमानाथ द्वार पर टहल रहे थे, मगर रूप कुमारी ने गुरु सेवक से उतरने के लिए आग्रह नहीं किया। एक बार शिष्टाचार के नाते कहा ज़रूर, पर ज़ोर नहीं दिया। और उमानाथ तो गुरु सेवक से मुखातिब भी नहीं हुए। रूप कुमारी को वह घर अब कब्रिस्तान सा लग रहा था, जैसे फूटा हुआ भाग्य हो। ना कहीं फर्श, न फर्नीचर, न गमले, दो चार टूटी टाटी तिपाइयाँ, एक लंगड़ी मेज, चार पाँच पुरानी पुरानी खाटें, यही उस घर की बिसात थी। आज सुबह तक रूप कुमारी इस घर में खुश थी, लेकिन अब यह घर उसे कांटे खा रहा था। लड़के अम्मा अम्मा करके दौड़े, मगर उसने दोनों को झिड़क दिया। उसके सिर में दर्द है, वह किसी से न बोलेगी, कोई उसे न छेड़े। अभी घर में खाना नहीं पका। पकाता कौन? लड़कों ने तो दूध पी लिया है, किंतु उमानाथ ने कुछ नहीं खाया। इसी इंतज़ार में थे कि रूप कुमारी आए तो पकाए, पर रूप कुमारी के सिर दर्द है। मजबूर होकर बाज़ार से पूड़ियाँ लानी पड़ेंगी। रूप कुमारी ने तिरस्कार के भाव से कहा, तुम अब तक मेरा इंतज़ार क्यों करते रहे? मैंने तो खाना पकाने की नौकरी नहीं लिखाई है, और जो मैं रात को वहीं रह जाती? आखिर तुम कोई महाराजन क्यों नहीं रख लेते? क्या ज़िंदगी भर मुझे को पीसते रहोगे? उमानाथ ने उसकी ओर आहत विस्मय की आँखों से देखा। उसके बिगड़ने का कोई कारण उनकी समझ में न आया। रूप कुमारी से उन्होंने हमेशा निरापद सहयोग पाया है। निरापद ही नहीं, सहानुभूतिपूर्ण भी। उन्होंने कई बार उससे महाराजिन रख लेने का प्रस्ताव खुद किया था, पर उसने बराबर यही जवाब दिया कि आखिर मैं बैठे बैठे क्या करूँगी? चार पाँच रुपए का खर्च बढ़ाने से क्या फ़ायदा? या पैसे तो बच्चों के मक्खन में खर्च होते हैं। और आज वह इस निर्ममता से उल्लाना दे रही है जैसे गुस्से से भरी हो। अपनी सफ़ाई देते हुए बोले, महाराजिन रखने के लिए तो मैंने खुद तुमसे कई बार कहा, तो लाकर रख क्यों न दिया? मैं उसे निकाल देती तो कहते। हाँ, यह गलती हुई। तुमने कभी सच्चे दिल से नहीं कहा। रूप कुमारी ने और भी प्रचंड होकर कहा, तुमने केवल मेरा मन लेने के लिए कहा। मैं ऐसी भोली नहीं हूँ कि तुम्हारे मन का रहस्य न समझूं। तुम्हारी दिल में कभी मेरे आराम का विचार आया ही नहीं। तुम तो खुश थे कि अच्छी लौंडी मिल गई, एक रोटी खाती है और चुपचाप पड़ी रहती है, महज खाने और कपड़े पर। यह भी जब घर की ज़रूरतों से बचे।
पचहत्तर रुपया लाकर मेरे हाथ पर रख देते हो और सारी दुनिया का खर्च। मेरा दिल ही जानता है मुझे कितनी कतर ब्योंत करनी पड़ती है। क्या पहनूं और क्या ओढ़ूं? तुम्हारे साथ ज़िंदगी खराब हो गई है। संसार में ऐसे मर्द भी हैं जो स्त्री के लिए आसमान से तारे तोड़ लाते हैं। गुरु सेवक को ही देख लो, दूर क्यों जाओ? तुमसे कम पढ़ा है, उम्र में तुमसे कहीं कम है, मगर पाँच सौ का महीना लाता है और राम दुलारी रानी बनी बैठी रहती है। तुम्हारे लिए यही पचहत्तर रुपये बहुत है, रांड मांड ही में मग्न। तुम नाहक मर्द हुए, तुम्हें तो औरत होना चाहिए था। औरतों के दिल में कैसे कैसे अरमान होते हैं, मगर मैं तो तुम्हारे लिए घर की मुर्गी का बासी साग हूँ। तुम्हें तो कोई तकलीफ़ होती नहीं, तुम्हें तो कपड़े भी अच्छे चाहिए, खाना भी अच्छा चाहिए, क्योंकि पुरुष हो, बाहर से कमा कर लाते हो। मैं चाहे जैसे रहूँ, तुम्हारी बला से। वागवानों का यह सिलसिला कई मिनट तक जारी रहा और उमानाथ चुपचाप सुनते रहे। अपनी जान में उन्होंने रूप कुमारी को शिकायत का कभी मौका नहीं दिया। उनका वेतन कम है, यह सत्य है, पर यह उनके वश की बात तो नहीं। वह दिल लगाकर अपना काम करते हैं, अफसरों को खुश रखने की सदैव चेष्टा करते हैं। इसी साल बड़े बाबू के छोटे सुपुत्र को छः महीने तक बिना नागा पढ़ाया, इसीलिए तो कि वह प्रसन्न रहे। अब वह और क्या करे? रूप कुमारी की खफगी का रहस्य वह समझ गए। अगर गुरु सेवक वास्तव में पाँच सौ रुपये पाता है तो बेशक वह भाग्य का बलि है, लेकिन दूसरों की ऊँची पेशानी देखकर अपना माथा तो नहीं फोड़ा जाता। किसी संयोग से उसे यह अवसर मिल गया, मगर हर एक को ऐसे अवसर नहीं मिलते। वह इसका पता लगाएँगे कि सचमुच उसे पाँच सौ रुपये मिलते हैं या महज डिंग है। और मान लिया कि पाँच सौ रुपये मिलते हैं, तो क्या इससे रूप कुमारी को यह हक है कि वह उनको ताने दे और उन्हें जली कटी सुनाए? अगर इसी तरह वह भी रूप कुमारी से ज़्यादा रूपवती और सुशीला रमणी को देखकर रूप कुमारी को कोसना शुरू करें तो कैसा रहेगा? रूप कुमारी सुंदरी है, मृदुभाषणी है, त्यागमयी है, लेकिन उससे भी बढ़कर सुंदरी, मृदुभाषणी, त्यागमयी देवियों से दुनिया खाली नहीं है। तो क्या इस कारण वह रूप कुमारी का अनादर करे? एक समय था जब उनकी नज़रों में रूप कुमारी से ज़्यादा रूपवती रमणी संसार में न थी, लेकिन वह उन्माद कब का शांत हो गया। भावुकता के संसार से वास्तविक जीवन में आए उन्हें एक युग बीत गया। अब तो विवाहित जीवन का उन्हें काफ़ी अनुभव हो गया। एक को दूसरे के गुण दोष मालूम हो गए हैं। अब तो संतोष ही में उनका सुख जीवन हो सकता है। मगर रूप कुमारी समझदार होकर भी इतनी मोटी सी बात नहीं समझती।
फिर भी उन्हें रूप कुमारी से सहानुभूति ही हुई। वह उदार प्रवृत्ति के आदमी थे और कल्पनाशील भी। उसकी कटु बातों का जवाब न दिया। शरबत की तरह पी गए। अपनी बहन के ठाठ देखकर एक क्षण के लिए रूप कुमारी के मन में ऐसे निराशाजनक, अन्यायपूर्ण, दुखद भाव का उठना बिल्कुल स्वाभाविक है। रूप कुमारी कोई सन्यासिनी तो नहीं, विरागनी भी नहीं कि हर दशा में अविचलित रहे। इस तरह अपने मन को समझाकर उमानाथ ने गुरु सेवक के विषय में तहकीकात करने का संकल्प किया। एक सप्ताह तक रूप कुमारी मानसिक अशांति की दशा में रही। बात बात पर झुंझलाती, लड़कों को डांटती, पति को कोसती, अपने नसीबों को रोती। घर का काम तो करना ही पड़ता था, लेकिन अब इस काम में उसे आनंद न आता था। बेगार सी टालती थी। घर की जिन पुरानी पुरानी चीज़ों से उसका आत्मीय संबंध सा हो गया था, जिनकी सफ़ाई और सजावट में वह व्यस्त रहा करती थी, उनकी तरफ़ अब आँख उठाकर भी न देखती। घर में एक ही खिदमतगार था। उसने जब देखा बहू जी घर की तरफ़ से खुद ही लापरवाह है तो उसे क्या गरज थी कि सफ़ाई करता? जो चीज़ जहाँ पड़ी थी वहीं पड़ी रहती। कौन उठाकर ठिकाने से रखे? बच्चे माँ से बोलते डरते थे और उमानाथ तो उसके साय से भी भागते थे। जो कुछ सामने थाली में आ जाता, उसे पेट में डाल देते और दफ्तर चले जाते। दफ्तर से लौटकर दोनों बच्चों को साथ ले लेते और कहीं घूमने निकल जाते। रूप कुमारी से कुछ कहना बारूद में दिया सलाई लगाना था। हाँ, उनकी वह तहकीकात जारी थी। एक दिन उमानाथ दफ्तर से लौटे तो उनके साथ गुरु सेवक भी थे। रूप कुमारी ने आज कई दिनों के बाद परिस्थिति से सहयोग कर लिया था और इस वक्त झारन लिए कुर्सियाँ और तिपाइयाँ साफ़ कर रही थी कि गुरु सेवक ने अंदर पहुंचकर सलाम किया। रूप कुमारी दिल में कट गई। उमानाथ पर ऐसा क्रोध आया कि उनका मुँह नोच ले। इन्हें लाकर यहाँ क्यों खड़ा कर दिया? न कहना, न सुनना, बस बुला लाए। उसे इस दशा में देखकर गुरुसेवक दिल में क्या कहता होगा? मगर इन्हें अकल आई ही थी कब? वह अपना पर्दा ढांकती फिरती है और आप उसे खोले फिरते हैं। जरा भी लज्जा नहीं, ऐसी बेहयाई का बाना पहन लिया है। बरबस उसका अपमान करते रहते। न जाने उसने उनका क्या बिगाड़ा है। आशीर्वाद देकर कुशल समाचार पूछा और कुर्सी रख दी। गुरु सेवक ने बैठते हुए कहा, आज भाई साहब ने मेरी दावत की है। मैं उनकी दावत पर तो ना आता, लेकिन जब उन्होंने कहा, तुम्हारी भाभी का बड़ा तकाजा है तो मुझे समय निकालना पड़ा। रूप कुमारी ने बात बनाई, घर का कला छिपाना पड़ा। तुमसे उस दिन कुछ बातचीत ना हो पाई थी, जी लगा हुआ था।
गुरु सेवक ने कमरे के चारों तरफ़ नज़र दौड़ाकर कहा, इस पिंजरे में तो आप लोगों को बड़ी तकलीफ़ होती होगी। रूप कुमारी को ज्ञात हुआ, यह युवक कितना सुरुचिहीन, कितना अरसिक है। दूसरों के मनोभावों का आदर करना जैसे जानता ही नहीं। इसे इतनी सी बात भी नहीं मालूम है कि दुनिया में सभी भाग्यशाली नहीं होते। लाखों में एक ही कहीं ऐसा भाग्यवान निकलता है और उसे भाग्यवान ही क्यों कहा जाए? जहाँ बहुतों को दाना न मयसर हो, वहाँ थोड़े से आदमियों के भोग विलास में कौन सा सौभाग्य? जहाँ बहुत से आदमी भूखे मर रहे हों, वहाँ दो चार आदमी मोहन भोग उड़ाए तो यह उनकी बेहयाई और हृदयहीनता है, सौभाग्य कभी नहीं। कुछ चिढ़कर बोली, पिंजरे में रहना कटघरे में रहने से अच्छा है। पिंजरे में निरीह पक्षी रहते हैं, कटघरा तो घातक जंतुओं का ही निवास स्थान है। गुरु सेवक शायद संकेत न समझ सका, बोला, मेरा तो इस घर में दम घुट जाए। मैं आपके लिए अपने घर के पास ही एक मकान ठीक करा दूँगा, खूब लंबा चौड़ा, आपसे कुछ किराया न लिया जाएगा। मकान हमारी मालकिन का ही है, मैं भी उसी के एक मकान में रहता हूँ। सैकड़ों मकान है उसके पास, सैकड़ों, सब मेरे अख्तियार में है। जिसे जो मकान चाहूँ दे दूँ, मेरे अख्तियार में है, किराया लूँ या ना लूँ। मैं आपके लिए सबसे अच्छा मकान ठीक करूँगा। मैं आपका बहुत अदब करता हूँ। राजकुमारी समझ गई महाशय इस वक्त नशे में हैं, अभी यूँ ही बक रहे हैं। अब उसने गौर से देखा तो उनकी आँखें सिकुड़ गई थी, गाल कुछ फूल गए थे, जबान भी लड़खड़ाने लगी थी। एक जवान खूबसूरत शरीफ चेहरा कुछ ऐसा शेखीबाज और निर्लज हो गया कि उसे देखकर घृणा होती थी। उसने एक क्षण के बाद फिर बहकना शुरू किया, मैं आपका बहुत अदब करता हूँ। जी हाँ, आप मेरी बड़ी भाभी हैं, आपके लिए मेरी जान हाजिर है। आपके लिए एक मकान नहीं सौ मकान तैयार हैं। मैं मिसेज लोहिया का मुख्तार हूँ, सब कुछ मेरे हाथ में है, सब कुछ। मैं जो कुछ कहता हूँ वह आँखें बंद करके मंजूर कर लेती हैं, मुझे अपना बेटा समझती हैं। मैं उसकी सारी जायदाद का मालिक हूँ। मिस्टर लोहिया ने मुझे बीस रुपए पर रखा था, बीस रुपए पर। वह बड़ा मालदार था, मगर किसी को नहीं मालूम उसकी दौलत कहाँ से आती थी। किसी को नहीं मालूम, मेरे सिवा कोई नहीं जानता। वह खुफिया फरोश था, किसी से कहना नहीं। वह चोरी से कोकीन बेचता था, लाखों की आमदनी थी उसकी। अब वही व्यापार मैं करता हूँ। हर शहर में हमारे खुफिया एजेंट हैं।
मिस्टर लोहिया ने मुझे इस फन में उस्ताद बना दिया। जी हाँ, मजाल नहीं कि कोई मुझे गिरफ़्तार कर ले। बड़े बड़े अफसरों से मेरा याराना है। उनके मुँह में नोटों के पुलिंदे ठूस ठूस कर उनकी जबान बंद कर देता हूँ। कोई चू नहीं कर सकता। दिन दहाड़े बेचता हूँ। हिसाब में लिखता हूँ, एक हज़ार रिश्वत दी, देता हूँ पाँच सौ। बाकी यारों का है। बेदरेग रुपए आते हैं और बेदरेग खर्च करता हूँ। बुढ़िया को तो राम नाम से मतलब है। सत्तर चूहे खाकर अब हज करने चली है। कोई मेरा हाथ पकड़ने वाला नहीं, कोई बोलने वाला नहीं। जेब से नोटों का एक बंडल निकाल कर बोला, यह आपके चरणों की भेंट है। मुझे दुआ दीजिए कि इसी शान से ज़िंदगी कट जाए। जो आत्मा और सदाचार के उपासक हैं, उन्हें कुबेर लाते मारता है। लक्ष्मी उनको पकड़ती है जो उसके लिए अपना दीन और ईमान सब कुछ छोड़ने को तैयार हैं। मुझे बुरा ना कहिए, मैं कौन मालदार हूँ? जितने धनी हैं वे सब के सब लुटेरे हैं, पक्के लुटेरे, डाकू। कल मेरे पास रुपए हो जाएँ और मैं एक धर्मशाला बनवा दूँ, फिर देखिए मेरी कितनी वाह वाह होती है। कौन पूछता है मुझे दौलत कहाँ से मिली? जिस महात्मा को कहिए बुलाकर उससे अपनी प्रशंसा करवा लूँ। मिस्टर लोहिया को महात्माओं ने धर्मभूषण की उपाधि दी थी। इन स्वार्थी पेट के बंदरों ने उस बुढ़े को जिससे बड़ा कुकर्मी संसार में न होगा। यहाँ तो लूट है। एक वकील आधा घंटा बहस करके पाँच सौ रुपये मार लेता है। एक डॉक्टर जरा सा नस्तर लगाकर एक हज़ार सीधा कर लेता है। एक जुआरी स्पेकुलेशन में एक एक दिन में लाखों का वारा न्यारा करता है। अगर उनकी आमदनी जायज़ है तो मेरी आमदनी भी जायज़ है। जी हाँ, जायज़ है। मेरी निगाह में बड़े बड़े मालदार की भी कोई इज़्ज़त नहीं। मैं जानता हूँ वह कितना बड़ा हथगंडेबाज है। यहाँ जो आदमी आँखों में धूल झोंक सके वही सफल है। गरीबों को लूट कर मालदार हो जाना समाज की पुरानी परिपाटी है। मैं भी वही करता हूँ जो दूसरे करते हैं। जीवन का उद्देश्य है ऐसा करना। खूब लूटूँगा, खूब ऐश करूँगा और बुढ़ापे में खूब खैरात करूँगा और एक दिन लीडर बन जाऊँगा। कहिए, गिना दूँ यहाँ कितने लोग जुआ खेल खेल कर करोड़पति हो गए, कितने औरतों का बाजार लगाकर करोड़पति हो गए।
सहसा उमानाथ ने आकर कहा, मिस्टर गुरुसेवक, क्या कर रहे हैं? चलो चाय पी लो, ठंडी हो रही है। गुरु सेवक ऐसा बड़बड़ा उठा, मानो अपने सचेत रहने का प्रमाण देना चाहता हो, मगर पाँव लड़खड़ाए और ज़मीन पर गिर पड़ा। फिर संभल कर उठा और झूमता झूमता ठोकरे खाता बाहर चला गया। रूप कुमारी ने आज़ादी की सांस ली। यहाँ बैठे बैठे उसे हॉल दिल सा हो रहा था। कमरे की हवा जैसे कुछ भारी हो गई थी। जो प्रेरणाएँ कई दिन से अच्छे अच्छे मनोहर रूप में उसके मन में आ रही थी, आज उसे उनका असली विभत्स घिनौना रूप नज़र आया। जिस त्याग, सादगी और साधुता के वातावरण में अब तक उसकी ज़िंदगी गुजरी थी, उसमें इस तरह के दांव पे छल कपट और पतित स्वार्थ का घुसना बिल्कुल ऐसा ही था जैसे किसी बाग में सांडों का एक झुंड घुस जाए। इन दामों वह दुनिया की सारी दौलत और सारा ऐश खरीदने को भी तैयार न हो सकती थी। नहीं, अब राम दुलारी के भाग्य से अपने भाग्य का बदला न करेगी, वह अपने हाल में खुश है। राम दुलारी पर उसे दया आई, जो भोग विलास की धुन और अमीर कहलाने के मोह में अपनी आत्मा का सर्वनाश कर रही है। मगर वह बेचारी भी क्या करे और गुरु सेवक का भी क्या दोष है? जिस समाज में दौलत पूजती है, जहाँ मनुष्य का मोल उसके बैंक अकाउंट और टीम टाम से आंका जाता है, जहाँ पग पग पर प्रलोभनों का जाल बिछा हुआ है और समाज की कुव्यवस्था आदमी में ईर्ष्या, द्वेष, अपहरण और नीचता के भावों को उकसाती और उभारती रहती है, गुरु सेवक और राम दुलारी उस जाल में फंस जाए, उस प्रवाह में बस जाए तो कोई आश्चर्य नहीं। उसी वक्त उमानाथ ने आकर कहा, गुरु सेवक यहाँ बैठा बैठा क्या बक रहा था? मैंने तो उसे विदा कर दिया। जी डरता था कहीं पुलिस उसके पीछे न लगी हो, नहीं तो मैं भी गेहूँ के साथ घुन की तरह पिस जाऊँ। रूप कुमारी ने क्षमा प्रार्थी नेत्रों से उन्हें देखकर जवाब दिया, वही अपनी खुफिया फरोशी की डींगे मार रहा था। मुझे भी मिसेज लोहिया से मिलने को कह गया है। जी नहीं, आप अपनी क्लर्की किए जाइए, इसी में हमारा कल्याण है। मगर वह क्लर्की में ऐश कहाँ? क्यों ना साल भर की छुट्टी लेकर जरा उस दुनिया की भी सैर करूँ। मुझे अब उस ऐश का मोह नहीं रहा। दिल से कहती हो? सच्चे दिल से। उमानाथ एक मिनट तक चुप रहने के बाद फिर बोले, मैं आकर तुमसे यह वृतांत कहता तो तुम्हें विश्वास आता या नहीं? सच कहना? कभी नहीं। मैं तो कल्पना ही नहीं कर सकती थी कि अपने स्वार्थ के लिए कोई आदमी दुनिया को विष खिला सकता है।
मुझे सारा हाल पुलिस के सब इंस्पेक्टर से मालूम हो गया था। मैंने उसे खूब शराब पिला दी थी कि नशे में बहकेगा ज़रूर और सब खुद ही उदल देगा। ललचाता तो तुम्हारा जी भी था। हाँ, ललचाता तो था और अब भी ललच रहा है, मगर ऐश करने के लिए जिस हुनर की ज़रूरत है वह कहाँ से लाऊँगा? ईश्वर न करे वह हुनर तुम में आए। मुझे तो उस बेचारे पर तरस आता है। मालूम नहीं खैरियत से घर पहुँच गया या नहीं। उसकी खार थी, कोई चिंता नहीं। रूप कुमारी एक क्षण ज़मीन की ओर ताक रही थी, फिर बोली, तुम मुझे दुलारी के घर पहुँचा दो। अभी शायद मैं उसकी कुछ मदद कर सकूँ। जिस बाग की वह सैर कर रही है उसके चारों ओर निशाचर घात लगाए बैठे शायद मैं उसे बचा सकूँ। उमानाथ ने देखा उसकी छवि कितनी दया पुलकित हो उठी है। धन्यवाद।